दोस्तों फाइनली Kalki मूवी थिएटर में रिलीज़ हो ही गई। मतलब जिस तरह से मूवी का जो है नाइन्थ मई को रिलीज़ होना तय हुआ था, पोस्टपोन हो गई, फिर 27 जून को रिलीज़ हो गई। फाइनली ये मूवी रिलीज़ हो गई। अब बहुत सारे लोगों ने इस फ़िल्म को देख भी लिया। मूवी बहुत अच्छी थी और इसमें जो भी चीज़ें दिखाई गई ऑडियंस को बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। यहाँ तक कि इसके सेकंड, थर्ड, फोर्थ पार्ट का इंतज़ार भी किया जा रहा है। लेकिन अभी अभी जो है Kalki मूवी का जो Box Office Collection सामने आ रहा है, उसे बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि Kalki मूवी का Box Office Collection फेक है। हालाँकि Kalki मूवी का कलेक्शन फेक है या रियल है, मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता है, क्योंकि Kalki मूवी के मालिक ही जाने कि Kalki मूवी का Box Office Collection फेक है या रियल है। लेकिन फ़िल्म को रिलीज़ हुए आज नौ दिन हो गया है और मूवी बहुत अच्छा खासा कलेक्शन भी कर रही है, आप लोगों को पता भी है। तो चलिए बात करते हैं कि Kalki मूवी ने अपने नौवें दिन कितना Box Office Collection करा है। तो ज़ाहिर सी बात है कि आप लोगों को पता ही है कि Kalki मूवी अपने ओपनिंग डे में बहुत बड़ा धमाका करी थी। एक सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का Box Office Collection करी थी और अपने हर दिन Kalki मूवी सौ सौ करोड़ का Box Office Collection कर रही है। जबकि आज फ़िल्म को रिलीज़ हुए नौ दिन हो गया। ऐसा बताया जा रहा है कि Kalki मूवी का world wide Box Office Collection एक हज़ार करोड़ हो गया है। जी हाँ दोस्तों, अभी कल परसों सात सौ करोड़ था, लेकिन अब एक हज़ार हो गया है। Kalki मूवी का इतना कलेक्शन देखते हुए बहुत सारे ऑडियंस का ये कहना है कि Kalki मूवी का कलेक्शन जो है फेक है। तो दोस्तों, हम सभी को पता है कि जितनी भी फ़िल्में रिलीज़ होती हैं, कभी उनका कलेक्शन रियल नहीं बताया जाता। चाहे वो जवान रही हो, पठान रही हो, Kalki रही हो, सलार रही हो, साउथ की कोई मूवी हो, बॉलीवुड की कोई मूवी हो, हॉलीवुड की कोई मूवी हो, सब बढ़ा चढ़ा कर ही बताते हैं। लेकिन अगर रही बात फेक और रियल कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों बहुत सारी ऐसी फ़िल्में हैं जिनका फेक कलेक्शन बताया गया है, तो कहीं ना कहीं एक परसेंट Kalki का भी मान लीजिए। लेकिन जिस लेवल की मूवी बनी है और जिस तरह से ऑडियंस थिएटर में गए थे फ़िल्मों को देखने के लिए, तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं लगता कि Kalki मूवी का कलेक्शन फेक है, क्योंकि थिएटर में भी भारी भरकम भीड़ देखने को मिलती थी, ऑडियंस मूवी को देखने जाते थे। तो इस हिसाब से हम अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि Kalki मूवी का कलेक्शन इतना तो होना ही था। मूवी 400 करोड़ के क्लब में एंट्री भी मार चुकी है और इसका वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 1000 भी आ रहा है। वैसे अब ये देखना काफ़ी दिलचस्प होता है कि आगे Kalki मूवी कितना ज़्यादा Box Office Collection करती है, क्योंकि Kalki मूवी का बजट भी बहुत ज़्यादा है, तो कलेक्शन करना जाहिर सी बात है कि करना ही पड़ेगा इस फिल्म को। और ऑडियंस को भी ये फिल्म बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है, एक नई टेक्नोलॉजी देखने को मिल रही है, इतने सारे एक्टर और एक्ट्रेसेस का कैमियो है, अमिताभ बच्चन का कुछ वो यंग वाला लुक भी देखने को मिला और कमल हासन का ओल्ड वाला, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें Kalki मूवी में बहुत सारी चीज़ें दिखाई गई है, कुछ महाभारत से रिलेटेड है, तो ये सारी चीज़ें देखने के लिए ऑडियंस तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे और हैं भी। अब भी जिन्होंने नहीं देखा है वो Kalki मूवी का इंतज़ार करें और जो थिएटर में जाकर नहीं देखे हैं वो इसके ओटीटी रिलीज़ होने का भी इंतज़ार कर रहे हैं। फिलहाल तो भी इसको ओटीटी रिलीज़ को लेकर कोई भी अपडेट्स नहीं आई हैं, लेकिन एक दो महीने बाद या फिर एक महीने बाद इसके ओटीटी रिलीज़ के भी अपडेट्स आने शुरू हो जाएंगे।
तो इस हिसाब से अगर Kalki मूवी का जो है कलेक्शन देखा जाए तो Kalki मूवी तो अच्छा खासा कलेक्शन कर रही है, क्योंकि एक हज़ार तो इसका वर्ल्ड वाइड हो गया और 400 करोड़ के क्लब में एंट्री भी मार चुकी है। अपने इंडिया के अंदर तो इतना ज़्यादा कलेक्शन कर चुकी है Kalki, और विदेशों से भी इसे अच्छा खासा प्यार मिल रहा है और विदेशों में भी ये अच्छा खासा कलेक्शन कर रही है। तो एक हिसाब से देखा जाए तो इसके फेक और रियल से तो मतलब जिन जो प्रभास के फैंस हैं, अमिताभ बच्चन के, दीपिका पादुकोण के फैंस हैं या फिर Kalki मूवी के जो फैंस हैं, उनको कलेक्शन से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। वो सिर्फ मूवी देखना चाहते हैं थिएटर में जाकर या फिर कहीं भी वेबसाइट वगैरह पे लीक होने का इंतज़ार कर रहे हैं या फिर ओटीटी होने का इंतज़ार कर रहे हैं, तो वो तो सिर्फ मूवी को लेकर तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं। उनके फेक और रियल कलेक्शन से उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो Kalki मूवी का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 1000 करोड़ बताया जा रहा है। 400 करोड़ के क्लब में Kalki मूवी एंट्री मार चुकी है। मूवी अच्छी है, आप लोगों को ज़रूर देखना चाहिए क्योंकि ये हमारे महाभारत से रिलेटेड है और इसके सेकंड पार्ट, थर्ड पार्ट भी बड़े मतलब अच्छे होने वाले हैं, यूनिक होने वाला है। तो इस वजह से Kalki एक बहुत अच्छी मूवी है। कलेक्शन से हमें फ़र्क नहीं पड़ता, बस हम इस मूवी को देखना चाहते हैं। तो दोस्तों Kalki मूवी का कलेक्शन फेक है या रियल है और Kalki मूवी के Box Office Collection के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, फटाफट कमेंट करके बताएं। और मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो से रिलेटेड अगर कोई बातचीत करनी हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।